किसी भी शहर में समय समय पर कुछ बदलाव करना स्वाभाविक है, लेकिन इसमें ऐसा प्लान बनाया जाता है जिसमें किसी को बहुत फायदा या नुकसान न हो। धन्ना सेठ तो नुकसान सह लेंगे, लेकिन उन मिडिल क्लास गरीबों से पूछो जो अपना सब कुछ खो चुके हैं। इन लोगों पर बैंक का फाइनेंस या लिमिट भी होगी। क्या इन लोगों को तुरंत बसाने के लिए कोई प्लान है? सभी भविष्य के लिए असमंजस में है। नौकरी व रोजगार की कोई फिगर सरकार के पास नहीं है। लेकिन नड्डा जी ने घोषणा की है 12 प्रतिशत गरीबी कम हुई है। क्या ये कमी किसी को दिख रही है? शहर में लगभग 40 प्रतिशत दुकानदार बेकार हो चुके हैं। एक तरफ पटिया तोड़ कार्यवाही हो रही है कहा जा रहा है, दूसरी ओर चौड़ीकरण अभियान भी चालू है, जबकि शहर को अभी महानगर श्रेणी में आना बाकी है। हमारे जनप्रतिनिधियों की बात की जाए तो सभी सीन से नदारद है। मेरा सुझाव है इन सभी की संपत्तियों की जांच भी होनी चाहिए। टाईम सेंटर किसकी कृपा से बचा हुआ था सबको मालूम है। अगर 40 प्रतिशत को उजाड़ कर धन्ना सेठों को फायदे के लिए ये मास्टर स्कीम लागू की जा रही है तो ये अपराध की श्रेणी में आता है। किसी की जमीन सड़क, तालाब या अन्य सार्वजनिक उपयोग में अधिग्रहित किए जाने पर संबंधित को जमीन का मुआवजा पैसों में देने के बजाय टीडीआर दिया जाता है। क्या ऐसा होगा? जिस तरह गरीब की छाती पर बुलडोजर चला विकास की कल्पना की जा रही है, इतिहास भी इन्हें उसी रूप में याद करेगा जैसे ये मुगलों को याद कर रहे हैं।